आपका यदि किसी पड़ोसी के साथ विवाद है संपत्ति को लेकर के, आपकी संपत्ति है पैतृक और उस पर पड़ोसी क्लेम करता है कि संपत्ति मेरी है, तो उस विवाद को लेकर आप कहां जाएंगे? कोर्ट में, प्रशासन के पास। लेकिन भारत के अंदर एक ऐसी संस्था काम कर रही है जो भारत सरकार से कहीं ना कहीं और ज्यादा शक्तिशाली है, जिसे कहते हैं वक्फ बोर्ड। हाल ही में वक्फ बोर्ड ने तमिलनाडु के एक गांव में पूरे में क्लेम किया कि संपत्ति हमारी है, इसलिए आपको पूरा गांव खाली करना होगा। उसमें 1500 साल पुराना मंदिर भी था। बिहार के अंदर भी एक पूरे गांव के ऊपर इसी तरह से वक्फ बोर्ड ने क्लेम किया कि पूरे गांव की संपत्ति हमारी है, आपको ये पूरी संपत्ति 30 दिन के अंदर खाली करनी होगी। लोग कहां जाएंगे? जिनको ये नोटिस दिया गया वो लोग परेशान हो गए। सबसे बड़ी बात पता है क्या है? वह बेचारे जिनको संपत्ति खाली करने का नोटिस दिया गया वक्फ बोर्ड की ओर से, वह कोर्ट भी नहीं जा सकते, नहीं किसी प्रशासन के पास जा सकते, क्योंकि शक्तिशाली है वक्फ बोर्ड। उनको अपनी सुनवाई के लिए कि जमीन जिसपे वक्फ बोर्ड ने क्लेम किया है, ये जमीन वक्फ बोर्ड की नहीं हमारी है, इस सुनवाई के लिए, शिकायत के लिए भी वक्फ बोर्ड के पास जाना। वक्फ बोर्ड उनकी शिकायत को, जिस पर वक्फ बोर्ड ने नोटिस दिया था, उनकी शिकायत को सुनकर के ये फैसला करेगा कि वक्फ बोर्ड ने उनको जो दिया या नोटिस था कि संपत्ति हमारी है, वह सही है या उस व्यक्ति का वक्फ बोर्ड की संपत्ति नहीं है। उसके हिसाब से वक्फ बोर्ड इस पर फैसला सुनाएगा, यानी कि चिट भी हमारी और पट्ट भी हमारी। सोचिए भारत का वह नागरिक कहां जाएगा। और तो और सुनो भाई, कई बार तो भारत सरकार जो हम सबकी संपत्ति को एक्वायर कर लेती है डेवलपमेंट के लिए, वक्फ बोर्ड उनको भी नोटिस दे देता है कि ये संपत्ति वक्फ बोर्ड की है, भारत सरकार, राज्य सरकार, इसको खाली किया जाए। तो जानकर हैरानी होगी कि भारत के अंदर जो माइनॉरिटी यानी कि अल्पसंख्यक कहे जाते हैं, उन्हीं के वक्फ बोर्ड के पास हिंदुओं से ज्यादा संपत्ति है। वक्फ बोर्ड के पास 1 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा की संपत्ति वक्फ बोर्ड के पास अभी है। भारत का रेलवे, आर्मी और भारत सरकार की मिनिस्ट्री के बाद अगर कोई नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन आती है तो न हिंदू आता है न सिख आता है, वो आता है मुस्लिमों का वक्फ बोर्ड। वक्फ बोर्ड की इन्हीं मनमानियों को कम करने के लिए अब भारत सरकार WaqfBoard Amendment Act लेके आई है, जिस पर मुस्लिम समुदाय के लोग विरोध कर रहे हैं कि वक्फ की शक्तियों को कम करके उसे बेअसर करके मुस्लिमों के ऊपर अत्याचार किया जा रहा है। अब आप बताइए ना, हिंदू कहाँ जाएगा, भारत का नागरिक कहाँ जाएगा यदि उसकी संपत्ति के ऊपर, आपकी संपत्ति के ऊपर सपोज कीजिए कल जो आपके बाप दादाओं ने, पुरखों ने संपत्ति खड़ी की है, उसके ऊपर वक्फ बोर्ड आकर के क्लेम कर दे कि संपत्ति हमारी है, 30 दिन की तरह खाली करके जाइए, तो कौन सा दलित और कौन सा हिंदू, कौन सा ईसाई और कौन सा सिख उसको क्लेम कर पाएगा भारत सरकार के पास, जबकि वहां राइट ही नहीं है आपकी। कोई सिख हो, चाहे दलित हो, चाहे हिंदू हो, चाहे किसी भी समुदाय का व्यक्ति हो, यदि और तो और मुस्लिमों के संपत्ति के ऊपर भी कई बार वक्फ बोर्ड ने अपना क्लेम दावा ठोका है। यह लोग बेचारे गुहार लेके कहीं नहीं जा सकते। कहां जाएंगे गुहार लेके? सिर्फ वक्फ बोर्ड के बाद, जिसने क्लेम किया है कि संपत्ति हमारी। भारत सरकार का, हम उस भूमि पर रहते हैं जो भारत उन्नीस में आजाद हो चुका था। कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि हम लोकतांत्रिक देश हैं, सभी को एक समान अधिकार है, लेकिन फिर मुस्लिमों के वक्फ बोर्ड को बेइंतहा शक्तियां क्यों प्रदान की गई? वह क्यों किसी की भी भूमि पर क्लेम कर सकता है कि संपत्ति हमारी है, और उसके समाधान के लिए भी जो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस होता है उसका उल्लंघन करके, यानी कि जिसने क्लेम किया संपत्ति हमारी है, बेचारे पीड़ित को उसी के पास जाना पड़ेगा शिकायत लेकर के, भाई साहब ये संपत्ति आपकी नहीं, ये संपत्ति हमारे पुरखों की है, हमारी है। और वह जो आरोपी है वह कहेगा, नहीं, तुम निकल के भाग जाओ यहाँ से, इस संपत्ति का रिकॉर्ड हमारे पास है, इसलिए यह संपत्ति तुमको खाली करनी पड़ेगी। ऐसा दुर्भाग्य हमारे भारत का, ऐसा दुर्भाग्य हमारे देश के लोगों का, जो माइनॉरिटी कही जाती है, वो हमारी संपत्तियों को हड़पना चाहिए। ज्वाइंट पार्लियामेंट कमेटी जो बनाई गई मोदी सरकार के द्वारा, उसमें अपने सजेशन भेजिए, ताकि आपकी, हमारी और हमारे आने वाली पुश्तों की संपत्तियां वक्फ बोर्ड गलत निगाह डालकर हड़प ना सके। आइए, हम कुछ कर तो नहीं सकते यार, लेकिन एक मेल तो जरूर करके हमारा सुझाव दे सकते हैं कि वक्फ बोर्ड अमेंडमेंट एक्ट लाया जाए, जो भारत सरकार के बाबा साहब के संविधान के तहत उसको चलाया जाए, सबके पास एक जैसे अधिकार हो, एक जैसी शक्तियां हो, हम अपनी संपत्ति की रक्षा कर सके। जय हिंद, जय भारत।